Prosecutor का क्या अर्थ होता है ये आज की इस वीडियो में सीख लेते हैं। Prosecutor का इस्तेमाल नाउन के रूप में किया जाता है और इसका अर्थ होता है प्रोसिक्यूट करने वाला, यानी कि अभियोक्ता, मुद्दई, अभियोजक, वादी, नालिशी, फरियादी, अनुशीलन करने वाला या अभियोग पक्ष का वकील, यानी कि अभियोग पक्ष का जो वकील होता है उसे हम Prosecutor कहते हैं। जैसे कि अगर आप ये कहना चाहें कि अभियोजक ने मौत की सज़ा का विरोध किया तो आप कहेंगे the prosecutor bade for a death penalty, the prosecutor bade for a death penalty. या अगर आप ये कहना चाहें कि इस मामले में अभियोजक के पास समय है तो आप कहेंगे time is with the prosecutor in this case, time is with the prosecutor in this case. या अगर आप ये कहना चाहें कि बचाव पक्ष ने अदालत में अभियोजक के खिलाफ बहस की तो आप कहेंगे the defender argued down the prosecutor at the court.
अब आप ऐसे ही किसी भी वर्ड का मतलब हिंदी और English में यूट्यूब पर सर्च कर सकते हैं, आपको मेरी वीडियो मिल जाएगी जिसमें आप बिना किसी फालतू बकवास के सीधा उस वर्ड का मतलब समझ पाएंगे। तो ऐसी ही वीडियोस को देखते रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें।